नमस्ते साथियों, स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल Gaumata और Ayurved में। तो आज हम बात करने वाले हैं कुसुम के विषय में। ये जो मेरे हाथ में देख सकते हैं, ये कुसुम का फल है, विटामिन सी का पापा, मतलब ऑरेंज से भी बेहतर है ये विटामिन सी में। ये मुख्यतः हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत अच्छे तरह से इसकी लजीज खाद्य बनाई जाती है। मतलब इसको खोल के इसमें इसमें जो मांस निकलते हैं, इसकी मांस आप देख सकते हो इस तरह से, इस तरह से मांस, और इसकी सेवन की जाती है, जिसमें इसका से ये थोड़ा सा खट्टा होता है। बहुत सारे मीठे भी मिलते हैं, लेकिन ये थोड़ा खट्टा होता है। लेकिन इसमें थोड़ा सा अगर हल्का सा सेंधा नमक और मिर्च की पाउडर लगा के अगर इसकी खाया जाए, इसकी स्वाद लाजवाब हो जाता है। तो इस ये बीजा हम अभी भेजने वाले हैं, बहुत भाइयों को भी भेजना ये बीजा। फल तो भेज नहीं सकते हैं, अगर आनंद लेना है तो आपके हमारे यहाँ पधारें और इसका आनंद लें। मुख्यतः इसमें फल जो आता है, अभी ये जून जुलाई हो गया, मई से जून, मई से ये प्रारंभ हो जाता है, ये जुलाई एंड तक अभी चलते रहता है। पीछे जो आप पेड़ देख सकते हैं, इसमें एक बालक चढ़ा हुआ है जो हमें ये बीज के तौर पर इसका अभी इसे तोड़ रहा है और हम इसे बहुत सारे जगहों में ये भेजने वाले हैं। तो आज हम इसकी विशेष कुछ बातें आपको बताने वाले हैं, इसकी वनस्पतिक नाम तथा इसका जो कुल है और इसकी सामान्य नाम तथा औषधि विवरण एवं कुछ उपयोग, इसके कुछ मुख्य उपयोग आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसके कुछ वनस्पतिक नाम और कुछ जानकारियों के साथ। तो साथियों, ये जो आप पेड़ देख रहे हैं, ये पेड़ मुख्यतः बहुत छायादार पेड़ माना जाता है। ये ज़्यादातर अगर देखा जाए नल के किनारे, मतलब जहाँ चापाकल वगैरह होते हैं या फिर तालाब किनारे ज़्यादातर पाए जाते हैं। और मुख्यतः ये छाया के लिए ही जाना जाता है। इसका छाया बहुत ही आरामदायक और मतलब इसके इसके नीचे जो बैठता है वही उसी को पता है कैसा लगता है ये इसका, मतलब आनंदित एकदम। इसके बहुत सारे गुण हैं और मुख्यतः ये जो पेड़ है ये ज़्यादातर उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़ इन प्रांतों में ये ज़्यादा देखा जाता है तथा इसके जो फल आते हैं बहुत चाव के साथ खाई जाती है। इस पेड़ में जब पत्ते आते हैं, मतलब इसका जो पूरा पत्ता झड़ने के बाद जब नया पत्ता आता है, ऐसा लगता है मानो एक नन्हा सा बालक एकदम मनमोहक देखने लगता है। लाल लाल पत्ते बहुत ही लुभावने देखते हैं और इसके फल तो मज़ा ही अलग है इसका फल का। अब बात करते हैं इसका कुछ वनस्पतिक नाम। इसका वनस्पतिक नाम है schleichera trijuga. क्या है इसका वनस्पतिक नाम? schleichera trijuga. इसका जो कुल है, कुल का नाम है सेपेंडेसी।
और इसको संस्कृत में कोसाग्र तथा इसके फल से बहुत ही फ़ायदा मिलता है। जिनको कृमि होता है, कृमि से बहुत ही लाभ मिलता है, कृमि का बहुत ही फ़ायदा ये पहुंचाता है, जिसलिए संस्कृत में इसे कृमि वृक्ष के नाम से भी जाना जाता है तथा सुकोशक नाम से जानते हैं। और हिंदी में तो कुसुम, कोसम या कोसम भी बोला जाता है कुछ कुछ जगहों में। मराठी में कोसम भी बोलते हैं। अंग्रेजी में Ceylon oak, क्या बोलते हैं अंग्रेजी में? Ceylon oak. आप देख सकते हैं इस वृक्ष की ये छायादार ऐसा होता है और इसके जो पत्ते हैं, पत्ते ऐसे देख सकते हैं इस तरह से ये पत्ते, और कोपल पत्ते भी आप कोने में देख सकते हैं, वीडियो के कोने में इस तरह के ये पत्ते आते हैं। और साथ ही साथ फल तो मीठी और खट्टी होती है, जिसका मज़ा ही कुछ है। आप जानते हैं इसका कुछ औषधि विवरण। ये रस में खट्टा होता है, अम्ल रस युक्त होता है तथा वीर ये गुण इसका गुरु है, विपाक में ये कटु है, वीर्य में उष्ण है और प्रभाव में ये बात और कफ नाशक है। इसका जैसा प्रयोग में इसका फल ले सकते हैं, फल लेते हैं और इसका बीज और इसका तेल और इसके छाल का भी उपयोग किया जाता है। मुख्यतः हमारे यहाँ लोकल जितने भी लोकल आदमी हैं जिसका इस छाल का, इसका मतलब इसके बीज का तेल निकालने के काम में लाया जाता है। ये आप देख सकते हैं, ये इसका तवक है, छाल देख सकते हैं। ये ऊपर वाली छवक तो ये मतलब मरा हुआ है, इसके अंदर वाली छाल का उपयोग हम ले सकते हैं। हाँ, इसकी कसाई, इसका जो छाल लिया जाता है, छाल का जो क्वाथ बनता है, ये 50 से 10 एम एल ले सकते हैं। साथ ही साथ 1 से 3 ग्राम इसकी पाउडर हम उपयोग में ले सकते हैं। बाकी तो आप इसका जब प्रयोग करें, आप अब नज़दीकी वैद्य से अवश्य सलाह लें। साथियों, अभी इसका कुछ उपयोग आपको हम बताते हैं। इसका जो उपयोग है, विभिन्न प्रकार के चर्म रोग तथा कृमि संबंधित समस्या में काफ़ी मददगार है। इसकी छाल को पानी में घिस कर अगर खुजली वाली जगह में लगाया जाता है तो इससे खुजली से निजात मिलता है। साथ ही साथ इसके जो फल हैं ये कृमिनाशक होते हैं। कच्चा फल का अलग एक उपयोग है, पका हुआ फल का अलग उपयोग है। कच्चा हुआ फल थोड़ा सा एसिड प्रॉपर्टीज़ का होता है, जो पचने में थोड़ा भारी होता है, लेकिन पका हुआ फल बहुत ही मधुर और स्निग्ध होता है, जो पचने में बहुत सहायक होता है। लेकिन ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन ना करें, कम से कम मात्रा में सेवन। तो साथियों, इस पेड़ का हमारे यहाँ के आदिवासी जनजीवन के लिए बहुत ही एक उपयोगी माना जाता है। जैसा महुए का तेल निकाला जाता है, फिर महुए का फल को महुए का जो फूल होता है वो तो पहले बेचा जाता था, फिर उसके बाद महुए का फल बेचा जाता है, फिर महुए का बीज भी बेचा जाता है। महुए के बीज से भी जो तेल निकलता है, उसी तरह कुसुम का ही एक अलग महत्व होता है। कुसुम के बीज ये आप देख सकते हैं। तो मुख्यतः ये जो कुसुम का बीज है, इससे जो तेल निकलता है ये चर्म रोग में काफ़ी मदद करता है। साथ ही साथ ये इसका जो तेल है ये बालों को बढ़ाने में भी काफ़ी मदद करता है। ये जो आप बीज देख सकते हैं। एवं इसका जो उपयोग है, चर्म रोग हो गया, फिर आपका नाक से खून निकलना, अनियमित मासिक धर्म और अल्सर, घाव, खुजली जैसे रोगों में काफ़ी मदद करता है। तथा डायरिया संबंधित समस्या में भी ये काफ़ी मदद करता है, डायरिया, अपच में। और जैसे कृमि वृक्ष आपको पहले बताया था, कृमि वृक्ष है, इसका जो कच्चा फल है डायरिया में मददगार है, बात रोगों में, पैरालिसिस, अपच में काफ़ी मदद करता है। लेकिन इसमें एसिड एसिड अम्ल मात्रा ज़्यादा होता है, जो थोड़ा उष्ण होता है और पचने में थोड़ा भारी है। एवं इसके, इससे क्या होता है, ये पित्त को बढ़ाता है। लेकिन यही चीज़ जब ये पक्का वाला फल, पका हुआ फल जब इसका सेवन करते हैं तो ये बालों को लंबा करने में भी मदद करता है। और इसका जो स्वाद है मधुर स्निग्ध है और थोड़ा सा कफ को बढ़ाने वाला होता है। लेकिन ये विटामिन सी का बहुत ही अच्छा प्रॉपर्टी माना जाता है और है भी। तो इसका सेवन अगर कर रहे हैं, कम से कम सेवन करें, ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन ना करें। बहुत जगहों में इसका, उड़ीसा वगैरह जगह में इसको अच्छी तरह से खोल करके, मतलब इसका छिलका उतार के इसमें नमक और मिर्च लगा के भी खाया जाता है, चटपटा सा चटनी के तौर पे। तो इसका बीज भी अभी हम सभी भाइयों को जिनको जिनको चाहिए उनको हम भेजेंगे। इस ऐसे पौधे को, पेड़ को लगाएं और इसका संरक्षण करें। जिन्हें भी चाहिए वे हमें संपर्क करें और इस वृक्ष को बचाएं, क्योंकि ये हमारा फ़र्ज़ है कि इन्हें बचाया जाए, क्योंकि ये हमसे कभी कुछ मांगेंगे नहीं, ये पेड़ पौधे कभी आपसे कुछ भी नहीं मांगेंगे। ये दाता हैं, ये देने वाले लोग हैं, ये लेने वाले नहीं हैं। तो हमेशा याद रखें, जो दाता है उसे बहुत ज़्यादा मिलता है। तो दाता बने, इस तरह के पेड़ पौधे का संरक्षण करें, पेड़ पौधे लगाएं और पर्यावरण को बचाएं। तो इस तरह की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद। जय गौ माता, जय धन्वंतरी, जय Ayurved.
Krishna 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 Krishna.